कि यह देखो होगे सारे क्लीन मांजने के वाद जब धोंगे ना तो साथी साथ इसकोट किसी कपड़े से पहुंच दीजिए सबको सुखा देजिए तो यह देखो मेरे अभी इसलिए इतने गंदे फिर भी हो रहे है क्योंकि अभी हफ्ते बर से तब यह ठीक नहीं थी ना तो इन लोगों ने ऐसे ही मांज रखे थे तो इसलिए नीटों तो मेरे हमेशा ऐसे साफ सुत्रे रहते हैं हालो गुड आफटर नून और वेल्कम चुन अधर ब्लॉग कैसे हैं सब और सबसे पहले सबको जनमाश्ट मीं की हार्दिक शुकाम नहीं वैं ब्लॉग बनाने भी भगवान जी के पंडाल के सामने लगी हूँ थोड़ा मेरे फीवर हो रहा था तो बहुत कराब हो रखी है कल भी बारा तो बजी तैयारी करते करते हैं इस सुबा थोड़ा सा लेट उटी थी एक बार लट्डू जी को इन्होंने स्नान कराई दिया था सुबा की पूजा वगएरा हो गई थी बाकी में अभी फिर लगी थी तैयारियों में नौ बजए यह मैं आपक से काब होगा जाए तो वैसे ठाकुर जी मेरे नहा चुके थे पर अब मैंने पूजा नहीं करी थी तो मैंने उन्हें फिर से चन नामरेद बगएरा सब से सनान करा दिया था और मैं ना कोई भी पूजा होती है धर में तो मैं कलश जरूर उसमें स्पापित करती हूं आम के पते डाल सकते हैं लगा सकते हैं और सुपारी, इलाईची, लौंग, सिक्का, हल्दी आप फूल डालके गंगाजल डालके पाने से भरके और उसमें जो है फिर हम इस तरह से नारियल में चुली नपेट के कलावे से बांद के इसको मैं स्पापित कर लेते हूं और शूल बहुं में आप जो भी करें और जब अब जन्मश्च मी थी तो फिर इसमें मेरे साथ में शानीय गराम जी भी थे तो उनको भी मैंने साथ में विराजमान किया था और ये है मेरे ठापूर जी का सुभा का शिंगाल देखिए जिबा मेरे ठापूर जी कैसे लग रहे ह है बताईएगा जरूर को दिया यहां में धनिया पंजीवी बनाने लग गई थी और इसका मेरे बना के शेयर कर चुकी हो प्रॉपर ब्लॉग जो है इसका मैं बात में एडिक करके अपलोड कर दो पंजीरी तो बन गई अब जड़ा दूड ले लो और केला वेला कालू एक तफीवाद की वज़ासे नो ऐसी थोड़ा वीकमेस हो रही है बहुत जगा और ऐसारा काम आजी के दिन हो गया ना कल तो तबियत पैसी खराब रही तो बस थोड़ा बहुत डेकुरेशन करी थी और तो आज फिर परशाद भी बन रहा है सब कुछ हो रहा है तो इस चक्कर में देखो मैं दिखाती हूं कैसा लग रहे है हमारी लेट्टू जी यह देखो अभी एक काम इनका बचा है यह कनेक्टर गड़वड है वो लाकर के लगाने को बोला है तो वो नहीं इनका इनसे हो रहा है इनके बरोसे तो एक काम भी हो ना वो नहीं हो सकता और यह सुबा के मेरे लट्टू जी ऐसे त्यार हो रखे हैं आप सब भी बता ना आप सब ने कैसे कैसे मनाया चनमस्टमी का त्योहार छे वजी तक शाम की जो है मैं इनको पूरे बस्तर शिंगार हटा करके इनको फूलों से ढखके और जो है कपड़े से ढखके सुला देती हूँ और बारा बजे जो है इनको फिर हम लोग उठाते हैं अब जैसे बारा बजेंगे न तो एक बार तो उनको सुवा स्नान करा रखा है अब फिर से इनका शिंगार करते हैं और फिर इनको जुले पर विराजमान करते हैं और फिर भोग लगेंगे जो भी सारे बनेवरों जो परशाद अभी बनाया था ना धनिये वाला उसकी मैंने एडिट करी उतनी देर में रेस्ट हो गई और वह मैंने अपलोड कर दी है तो आप सब जा करके देखिएगा इकना में जरा काम के लिए आई बाहर ऐसा होई नहीं सकता जन्वा इस्टमी हो और बारिश का मुसम नाम अबाइद लावे अच्छा लगा या इस्टमी अधिया इस्टमी आई ये इस्टमी आई ये मैंने के शाम की ड्रेस रेटी करके रगए अधिए और मैंने साथ में नारियल के लड़ू भी बना लिये थे कि बच्चों को भी खूब पसंद है और मन भी निमाल रहा था कि बस एक ही चीज जो है मिठे में भोग में लगाएं तो बस घर के नारियल के लड़ू और धनिया पंजीरी हो गई थी और ये मेरा फाइनल लोग था ज हूँ गया भई सारा काम ना हूँगी अब ना थोड़ी देर में अभी तो पसीने पड़ रहे हैं चोले बन गए हैं जानतर तोहरों में ही बनते हैं और आलू जड़िया है खीर भी बना लिए वस पूरी बनेगी आटा याशी बनेगी अभी भी फीवर हो रहा है आपको तो खहना खाने के बाद खूली सकती होंगे और देखती होंगे क्योंकि रात में तो खहना खालेता है तो फिर दवाई भी खाली सकते हैं रात में खाओंगी दवाई फीवर दी यहां पर खीर भी बस थोड़ा और पकाऊंगे अभी यहां पर आलू इभी ग्रेजी वाली है अभी पर सुखाद होगी थोड़ा ना ज्यादा ग्रेवी नहीं रखोंगी फाइनली वो समय घड़ी भी आई गई जिसका सबको इंतजार रेता है और जिसके लिए इतनी सारी तयारी यहां काऊना जी के जनम को गंटी बजा के थाली बजा के इनको उठाया जाता है और इनको उठाने के बाद फिर इनको पूरा पंचामरित से शाम को हम सनान कराते हैं दूद, धही, घी, शक्कर और शहेद, गंगजल, मिलावाजल और उससे हम इनको अच्छे से सनान कराते हैं और फिर जो भी आपने इनके लिए शिंगार और वस्त्र लिये होते हैं वो सब इनको जो है उससे सजा करके और जुले पे बिठा करके फिर इनकी जो है पूजा की जाती है आरती की जाती है और जो है भोग लगाए जाते हैं जो भी आप सबने बनाये होते हैं तो हम भी बस अपने काना जीक की वही सनान दोनों मिल करके इस तरीके से करवा रहे थे और जैसे भी आप से हो सके वैसा आप शिंगार करिए जितनी सब की श्रद्धा के हिसाब से और जितना हमारा शरीर हमें अलाओ करें उतना हमें करना चाहिए जबकि देखो मेरा तब्याद नहीं थी ठीक लेकिन फिर भी पता नहीं सब चीज़ें की पढ़िया हूँ तो इस तरह से सब ने जो है अलड़ू जी को जुला जुलाया फूलों से उनका स्वागत किया और थड़ी भूद फोटो ये भी खीची ये देखोई ये हमारे लड़ू जी का रात वाला लुक है न तो जो है ये हमारे ठाकर जी बैठ चुके है बस हमने फिर ये सब जुला जुलाने के बाद जो है आरती की आप सब भी आरती ले लीजिए आरती में शामिल हो जाएए और उसके बाद जो है फिर हम भोग के लिए तैयारी करेंगे पूजा के बाद जो है फिर मैं या पूडिया वगेरा तलने लग गई थी और इनको बोला आप जो है भोग की थाली रेडी करो एक तो मैंने करी दी थी दूसरी ये लगा रहे थे और सब में तुलसा जी लगा करके और फिर याशी और इसके पापा ने भोग लगाया क्योंकि मैं पूडिया तल रही थी फिर हाथ गंदे थे बार बार हाथ दो और ये करो तो इस तरह से हमने भोग तयार कर लिया और ये हमारी भोग की थाली है एक थाली में मीठा था पू गई धन्ये की पंजीरी नारियल के लड़ू दूसरी थाली में जो है हमारा पूरी और चावल वाली खीर आपकी और अलू की सबजी और छोले तो ये था हमारे लड़ू जी का रात का भूब और आप सबने कैसे मनाया बताईएगा जरूर